नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के हर गांव में पांच नई योजनाएं होगी शुरू, एक लाख कुआं बनाने का निर्देश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में सूखे की स्थिति और उससे निपटने को लेकर आपदा प्रबंधन प्राधिकार की उच्च स्तरीय बैठक की। इस मौके पर उन्होंने राज्य में वर्षापात और फसलों की बुआई की पूरी जानकारी ली। साथ ही कहा कि सूखे से किसानों, पशुपालकों, श्रमिकों, मजदूरों और ग्रामीणों को राहत देने के लिए सरकार ने तैयारियां तेज कर दी है। मुख्यमंत्री ने हर गांव में कम से कम पाँच पाँच नई योजनाएं शुरू करने का निर्देश दिया ताकि रोजगार सृजन के साथ पलायन को रोका जा सके। उन्होंने कहा है कि सुखाड़ जैसे हालात में खाद्यान्न, पेयजल और पशु चारा की कमी न हो, इसको ध्यान में रखते हुए योजनाओं को बनाएं और उसका बेहतर क्रियान्वयन के साथ मॉनिटरिंग भी हो। इस मौके पर विभिन्न विभागों ने सूखे जैसी हालात से निपटने के लिए बनाई जा रही अपनी कार्य योजना से मुख्यमंत्री को अवगत भी कराया। मुख्यमंत्री ने विभागों से कहा है वे समन्वय बनाकर योजनाएं बनाएं ताकि वे बहुउपयोगी साबित हो सके। Jharkhand की राजधानी रांची समेत प्रदेश के कई जिलों में चौदह सितंबर तक भारी बारिश के आसार हैं। रांची स्थित मौसम केंद्र ने सोमवार को यह जानकारी दी है। मौसम विभाग की ओर से बताया गया है कि तेरह और चौदह सितंबर को कहीं कहीं भारी वर्षा हो सकती है। तेरह सितंबर को Jharkhand के उत्तरी तथा मध्य भागों में, जबकि चौदह सितंबर को उत्तरी पूर्वी भागों में कुछ जगह पर भारी वर्षा हो सकती है। बता दें, मध्य Jharkhand में रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी तथा रामगढ़ जिले, जबकि उत्तरी हिस्से में देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू और गढ़वा जिले हैं। Jharkhand के एक सौ पैंतालीस प्रखंड में भीषण सुखाड़ के संकेत, अक्टूबर अंत में केंद्र को भेजी जाएगी रिपोर्ट। Jharkhand में एक सौ पैंतालीस प्रखंड में भीषण सुखाड़ के हालात बने हुए हैं, जबकि अंठानवे ऐसे प्रखंड हैं जहां आंशिक सुखाड़ जैसे हालात देखने को मिल रहे हैं। Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की उपस्थिति में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में ये हकीकत सामने आई है। हालांकि राज्य की हेमंत सोरेन सरकार सुखाड़ को लेकर अक्टूबर माह के अंत में केंद्र सरकार को अपना रिपोर्ट और सुखाड़ को लेकर मुआवजा राशि का दावा करेगी। कृषि निदेशक निशा उरांव ने जानकारी देते हुए कहा है कि अगर यही हालात अंतिम समय तक रहा है तो केंद्र सरकार के समक्ष राज्य सरकार आर्थिक मुआवजा को लेकर कुछ इस तरह का दावा करेगी। इकतीस अक्टूबर तक खरीफ के लिए केंद्र सरकार को रिपोर्ट देने का अंतिम समय है। भारत सरकार से सुखाड़ के एवज में राज्य को मिलने वाली राशि छः हज़ार आठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर, तैंतीस प्रतिशत से ज़्यादा फसल नुकसान पर तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति हेक्टेयर है।
कोलकाता से बोधगया जा रही बस हजारीबाग में पलटी, तीन की मौत। हजारीबाग जिले के गोरहर थाना क्षेत्र में जी टी रोड पर सोमवार को भीषण सड़क हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई। यह हादसा यात्री बस के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने की वजह से हुआ। पतरा ट्रेवल्स कोलकाता से यात्रियों को लेकर बिहार के बोधगया की ओर जा रही थी। अचानक चालक ने बस का नियंत्रण खो दिया। इस कारण गुरहर पुल पर यात्री बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस हादसे में बस चालक बावन वर्षीय अब्दुल मौला, उप चालक नूर जमाल और यात्री पचपन वर्षीय गुरुपद मंडल की मौत हो गई। इस घटना में दर्जन भर यात्रियों के घायल होने की सूचना है। Jharkhand में लंपी वायरस को लेकर दहशत, टोल फ्री नंबर जारी। Jharkhand के रांची, देवघर और चतरा जिलों से पशुओं में लंपी वायरस के संदिग्ध मामले सामने आने के बाद पशुपालन विभाग ने एक टोल फ्री नंबर जारी किया है। एक आठ डबल जीरो तीन जीरो नौ सात सात एक नंबर पर पशुपालक किसान अपने गाय भैंस में संक्रमण के लक्षण दिखने पर फोन कर इससे बचाव और इलाज की निःशुल्क जानकारी पशु चिकित्सक से ले सकते हैं। पशुपालन निदेशक शशि प्रकाश झा ने बताया है कि अभी Jharkhand में जो मामले मिले हैं उनके सैंपल को जांच के लिए आई सी एस आर निषाद भोपाल भेजा जा रहा है। Jharkhand में लंपी वायरस के संक्रमण के अभी कोई बड़े संकेत नहीं मिले हैं। इसके बावजूद विभाग ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली है। मंगलवार को सभी जिलों के जिला पशुपालन अधिकारी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर उसके एस ओ पी की जानकारी दी जाएगी। Jharkhand में पंद्रह नवंबर को लॉन्च होगी गुरुजी क्रेडिट कार्ड व मुख्यमंत्री सारथी योजना। Jharkhand सरकार की दो महत्वाकांक्षी योजना गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना तथा मुख्यमंत्री सारथी योजना की लॉन्चिंग पंद्रह नवंबर को Jharkhand स्थापना दिवस के अवसर पर लॉन्च होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर इन दोनों योजनाओं पर तेजी से काम हो रहा है। कैबिनेट की आगामी बैठक में इन योजनाओं पर स्वीकृति मिल सकती है। उच्च एवं तकनीकी विभाग द्वारा संचालित होने वाली गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना के तहत युवाओं को उच्च शिक्षा के लिए दस लाख रुपए की सहायता राशि लोन के रूप में मिलेंगे। चयनित छात्र या छात्राएं दो या तीन किस्तों में यह राशि निकाल सकेंगे। इस राशि से अन्य जरूरी संसाधन क्रय करने के अलावा कॉलेज एवं कोचिंग की फीस भर सकेंगे। इसका लाभ लेने के लिए Jharkhand का स्थानीय निवासी होना जरूरी है। छात्र छात्राओं को यह राशि दस साल में लौटानी होगी। रांची पुलिस ने अपराधियों की बजाई बैंड, डी जी पी ने इनाम में दिए दस दस हजार रुपए। पुलिस मुख्यालय में सोमवार को डी जी पी नीरज सिन्हा ने रांची जिला बल के दो जवानों को उनके साहसपूर्ण कार्य के लिए सम्मानित किया है। सम्मान स्वरूप डी जी पी ने उन्हें दस दस हजार रुपये का चेक सौंपा और उनका हौसला बढ़ाते हुए कहा कि इनके जज्बे से अन्य पुलिसकर्मी भी प्रेरित होंगे। जिन दो जवानों को डी जी पी ने सम्मानित किया है उनमें रांची जिला बल के हवलदार संदीप कुमार सिंह व पी सी आर चालक संतोष कुमार शामिल हैं। उनके सम्मान के मौके पर ए डी जी मुख्यालय मुरारी लाल मीना, ए डी जी अभियान संजय आनंदराव लाठकर, आई जी मानवाधिकार अखिलेश झा भी उपस्थित थे। पीएम मोदी को Jharkhand में घेरेंगे नीतीश, रांची में होगी रैली। बिहार में भाजपा को झटका देने वाले नीतीश कुमार अब Jharkhand में भी सक्रिय हो गए हैं। मकसद है दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में भाजपा की घेराबंदी कर उसे कम से कम सीटों पर सिमट देना। यही वजह है कि नीतीश कुमार भाजपा के सहयोगी दल आजसू पार्टी को अपने पाले में लाने की लगातार कवायद में जुटे हैं। आजसू जिस जाति समुदाय के वोटों पर पकड़ रखता है उसका स्वभाव भी जदयू से मेल खाता है। आजसू के नेता भी नीतीश कुमार के संपर्क में हैं। आजसू पार्टी अगर भाजपा से अलग होकर नीतीश कुमार के साथ चली जाती है तो यह भाजपा के लिए बड़ा झटका होगा। यही वजह है कि नीतीश कुमार ने Jharkhand में अपनी पार्टी जदयू को संगठनिक रूप से मजबूत करने की कवायद शुरू कर दी है। विधानसभा अध्यक्ष ने कहा, जिसका उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान में नाम वही झारखंडी। विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने कहा है कि असली झारखंडी वही है जिसका उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान में नाम है। Jharkhand सरकार अब झारखंडियों को पहचान देगी और वह उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर होगा। विधानसभा अध्यक्ष और नाला विधायक रविन्द्रनाथ सोमवार को जामताड़ा के कुंडहित स्थित धनुकडीह में मुर्गाबनी से राजनगर तक उन्नीस करोड़ से प्रस्तावित सड़क मरम्मत कार्य के शिलान्यास करने पहुंचे थे। नवोदय के छात्र की मौत पर गुस्सा, प्राचार्य पर हत्या का केस। जवाहर नवोदय विद्यालय के हॉस्टल में रविवार की शाम आठवीं के छात्र चंदन कुमार सिंह की मौत पर सोमवार को जनाक्रोश भड़क गया। ग्रामीणों ने करीब छह घंटे के लिए हंसडीह dumka पथ को जाम कर दिया है। गिरिडीह में अपने ही स्कूल की छात्रा से यौन शोषण करने वाले गुरुजी निलंबित। नाबालिग छात्रा से यौन शोषण करने के आरोपित उत्क्रमित मध्य विद्यालय परसिया के शिक्षक भागीरथ राणा को निलंबित कर दिया गया है। राणा पर गत बीस जुलाई को स्कूल की ही नाबालिग छात्रा के साथ अभद्र व्यवहार करते हुए यौन शोषण करने का आरोप लगा था। इसे लेकर अट्ठाईस जुलाई को सरिया थाना में पोक्सो एक्ट के तहत प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। इस दौरान थाने में दिए गए आवेदन के बाद शिक्षक की मनमानी की पोल स्कूल के अन्य बच्चियों ने भी खोली थी। रांची में एच डी एफ सी व इंडसइंड बैंक के ए टी एम से कैश की लूट। राजधानी रांची के रातू थाना क्षेत्र के काठीटांड चौक पर स्थित एच डी एफ सी व इंडसइंड बैंक के ए टी एम को चोरों ने निशाना बनाया। जानकारी के अनुसार एच डी एफ सी bank व इंडसइंड बैंक के ए टी एम में कोई गार्ड नहीं रहता है। ये ए टी एम चौबीस घंटे खुला रहता है। रविवार की रात को दोनों ए टी एम को अज्ञात चोरों ने गैस कटर से काटकर कैश बॉक्स में रखी नकद चुराकर फरार हो गए।
कोलकाता कैश कांड, अधिवक्ता राजीव कुमार को मिली जमानत। कोलकाता में पचास लाख के साथ पकड़े गए अधिवक्ता राजीव कुमार को मध्य कोलकाता के बैंकशाल कोर्ट से जमानत मिल गई है। सोमवार को जमानत मिलने के बाद भी उनके जेल से बाहर आने पर संशय है। इकतीस जुलाई से वह कोलकाता में जेल में बंद थे। इससे पहले दो सितंबर को ई डी कोर्ट में हुई पेशी के बाद उनकी न्यायिक हिरासत की अवधि चौदह दिन के लिए बढ़ा दी गई थी। Jharkhand में कोरोना के एक सौ पच्चीस एक्टिव केस, रांची में सैंतालीस। Jharkhand में कोरोना का संक्रमण अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। हालांकि कोरोना संक्रमितों की संख्या में काफ़ी कमी आई है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े की माने तो राज्य में फिलहाल एक सौ पच्चीस संक्रमित हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा सैंतालीस रांची जिले के हैं। इसके बाद पूर्वी सिंहभूम से बारह, बोकारो में ग्यारह और धनबाद में दस संक्रमित हैं। वहीं राज्य में जांच भी सिमट कर रह गई है। मुश्किलों से पंद्रह सौ से दो हज़ार सैंपल की जांच की जा रही है। हालांकि विशेषज्ञ डॉक्टरों ने संक्रमितों की संख्या कम होने के बावजूद सावधानी और सतर्कता बरतने का निर्देश दिया है। इसके अलावा टीकाकरण में सहभागिता देने की सलाह दी गई है। दुर्गा पूजा गाइडलाइन का विरोध शुरू। पूर्वी सिंहभूम जिला प्रशासन द्वारा शनिवार को जारी दुर्गा पूजा की गाइडलाइन के खिलाफ भाजपा ने मोर्चा खोल दिया है। भारतीय जनता युवा मोर्चा ने पूरे मामले पर ट्वीट कर राज्यपाल से मामले का संज्ञान लेने का आग्रह किया। संगठन के प्रदेश अध्यक्ष प्रदेश किसलय तिवारी ने संगठन प्रदेश उपाध्यक्ष निशिकांत कुमार के ट्वीट को रीट्वीट कर विरोध जताया। भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष अभय सिंह ने बयान जारी कर कहा है कि पर्व त्यौहार के पहले इस तरह के नियम थोपना हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाना है। कोरोना महामारी के दो साल के बाद इस साल लोग भव्य पूजा की तैयारी में जुटे हैं। नियम थोपकर श्रद्धालुओं के साथ पूजा कमेटी की भावनाओं को आहत कर रहा है प्रशासन। Jharkhand के खिलाड़ियों को मिलेगी छात्रवृत्ति, बीमा और पेंशन की सुविधा। Jharkhand में खेल को बढ़ावा देने तथा खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देने के लिए उन्हें छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। उन्हें बीमा से भी जोड़ा जाएगा। भूतपूर्व खिलाड़ियों को पेंशन भी मिलेंगी। राज्य सरकार द्वारा तैयार Jharkhand खेल नीति दो हज़ार बाईस में इसका प्रावधान किया गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को इस नीति का विमोचन करेंगे। इस नीति का उद्देश्य राज्य के सभी आयु वर्ग के नागरिकों के लिए खेल को उनके जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाने एवं सारी गतिविधियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने के लिए पर्याप्त अवसर उपलब्ध कराना है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.